हेलो गाइस, पिछली वीडियो में मैंने आपको सी डी बासठ तिरासी आई सी के पिन कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बताया था, इसके कनेक्शन के बारे में बताया था। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सी डी बासठ तिरासी आई सी से एक Amplifier बनाना सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, ये हमारी सी डी बासठ तिरासी की आई सी है। तो यहाँ पे जो हमें Amplifier बनाने के लिए कंपोनेंट्स की जरूरत पड़ने वाली है, उसमें हमारे पास सबसे पहले तो ये आईसी होना चाहिए एक सी डी बासठ तिरासी का। उसके बाद हमारे पास होना चाहिए एक स्पीकर। देखो कुछ इस तरीके का मेरे पास स्पीकर है, और हमारे पास होना चाहिए एक ऑक्स का केबल। देखो फ्रेंड्स, ये हमारा एक ऑक्स केबल है। तो चलो अब हम लोग अपने वायरिंग को स्टार्ट करते हैं। तो देखो सबसे पहले हमें क्या करना है कि हमें स्पीकर को कनेक्ट करना है। तो देखो जो स्पीकर हमें कनेक्ट करना है वो हमें हमारे इस आईसी के सेकंड नंबर के पिन से करना है। तो देखो जो हमारा सेकंड नंबर का पिन है, ये देखो कुछ इस तरीके से अगर मैं इसको उल्टा करूंगा तो हमारा सेकंड नंबर का जो पिन होगा फ्रेंड्स, वो हमारा ये वाला पिन होगा। देखो ये हमारा सेकंड नंबर का पिन है। तो आप देखो कि ये हमारा सेकंड नंबर का पिन कहाँ पे गया हुआ है, मतलब इसका जो ट्रेस है वो कहाँ गया हुआ है। देखो ये हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक पीछे की साइड यहाँ पे आया हुआ है। देखो ये यहाँ पे इस टर्मिनल पे, तो अगर मैं पीछे करूँगा तो यहाँ पे मुझे एक कैपेसिटर दिख रहा है। तो ये जो कैपेसिटर है फ्रेंड्स, ये हमारा फिल्ट्रेशन के लिए है। तो इस कैपेसिटर का जो निगेटिव टर्मिनल है, देखो ये पॉजिटिव टर्मिनल है, इधर हमारा निगेटिव का टर्मिनल है। तो ये जो निगेटिव का टर्मिनल है वहाँ पे हमें एक स्पीकर को कनेक्ट करना है। तो देखो यहाँ पे, तो ये निगेटिव वाले टर्मिनल पे मैं स्पीकर के एक वायर को कनेक्ट कर देता हूँ। तो चलो ये हमारा स्पीकर है। अब इसके एक वायर को हमें इस जो कैपेसिटर है हमारा उसके निगेटिव से कनेक्ट करना है, जो कि हमारा कैपेसिटर पे जो हमारा ट्रेस आया हुआ है वो हमारा दो नंबर से आया हुआ है, जो हमारा दो नंबर का पिन है हमारे सी डी बासठ तिरासी आई सी का। तो चलो अब मैं यहाँ पे एक वायर स्पीकर का इस पे शोल्ड कर लेता हूँ। चलो तो फ्रेंड्स देखो हमारा जो स्पीकर का एक वायर था वो मैंने अभी यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है कैपेसिटर के निगेटिव पे। देखो अब जो हमारा दूसरा वायर है उसे हमें ग्राउंड करना है। तो देखो ग्राउंड का कौन सा पिन है मैं आपको बता देता हूँ। देखो यहाँ पे इस आईसी में जो सिक्स नंबर का पिन है और नाइन नंबर का पिन है वो हमारा ग्राउंड है। तो सिक्स हमारा कुछ इस तरीके से इधर से काउंट करेंगे तो ये है, और ये हमारा नाइन नंबर का पिन है। ये दोनों हमारा ग्राउंड है, मतलब यहाँ पे हमारा निगेटिव टर्मिनल जो है वो अटैच करना है। मतलब हमारा जो निगेटिव का वायर है वो हमें इस ग्राउंड पे अटैच करना है। तो यहाँ पे स्पीकर का जो एक वायर है वो हमें ग्राउंड पे अटैच कर देना है। तो चलो ये देखो यहाँ पे हमारा ग्राउंड आया हुआ है इस तरीके से ट्रेस। तो मैं एक स्पीकर का एक वायर ग्राउंड ग्राउंड पे शोल्ड कर देता हूँ। तो चलो इसको यहाँ पे शोल्ड कर लेते हैं हम लोग। तो देखो फ्रेंड्स, जो हमारा स्पीकर का कनेक्शन था वो कुछ इस तरीके से हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब सिंपली हमें क्या करना है, अब हमें अपने ऑक्स केबल को कनेक्ट करना है। देखो ये हमारा ऑक्स का केबल है। मैं थोड़ा सा इसके इसके बारे में, वायर्स के बारे में बता देता हूँ आपको। देखो जो हमारा यहाँ पे ये कॉपर का वायर देख रहे हो एक, ये हमारा ग्राउंड है। एक वायर जो हमारा रेड है ये हमारा माइक का होता है, तो इसको हमें यूज़ नहीं करना है। और आपको दो वायर और दिख जाएंगे, एक ग्रीन और एक ब्लू फ्रेंड्स। तो देखो जो ग्रीन और ब्लू है ये हमारा ऑडियो का सिग्नल है, मतलब हमें ऑडियो का जो इन करना है, ऑडियो इन करना है इस आईसी में, वो हमारा या तो आप ग्रीन से कर लो या हमारा ब्लू से कर लो, कोई भी एक कनेक्ट कर सकते हो। तो चलो अभी जो हमारा इस आईसी में हमें ऑडियो का सिग्नल देना है वो हमें देना है फाइव नंबर के पिन से। देखो फाइव नंबर का पिन, तो फाइव का है हमारा, देखो one two three four five, कुछ इस तरीके से ये हमारा फाइव नंबर का पिन है। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखो ये हमारा फ्रेंड्स फाइव नंबर का पिन है। तो यहाँ पे हमें ऑडियो इन देना है। देखो ये ट्रेस यहाँ आया हुआ है, यहाँ पे अगर मैं पीछे की साइड करूंगा देखो कुछ इस तरीके से, तो एक रजिस्टर है हमारा यहाँ पे। तो देखो जो रजिस्टर का एक टर्मिनल है वो हमारा फाइव नंबर पिन से अटैच है, और जो दूसरा टर्मिनल है वहाँ पे देखो कुछ इस तरीके का ये हमारा दूसरा टर्मिनल है जो खाली है, यहाँ से कहीं भी ट्रेस हमारा नहीं गया हुआ है। तो यहाँ पे हमें एक वायर को कनेक्ट करना है जो कि हमारा ऑडियो सिग्नल का है। तो चलो या तो फिर ग्रीन कर कनेक्ट कर लो या फिर ब्लू कनेक्ट कर लो, कोई भी कर लो। तो मैं यहाँ पे जो हमारा ग्रीन वायर है, जो हमारे ऑक्स के केबल का, उसको मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। चलो ये हमारा कनेक्ट हो चुका है फ्रेंड्स। उसके बाद अब जो हमारा ग्राउंड का था, ऑक्स केबल का ग्राउंड, उसको भी हमें यहाँ पे निगेटिव से अटैच कर देना है। तो चलो ग्राउंड हमारा कहाँ पे था, ये देखो स्पीकर का भी हमने ग्राउंड करा था, तो यहाँ पे मैं इस स्पीकर वाला जो ग्राउंड था उस पर इस वाले वायर को अटैच कर देता हूँ। चलो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा ऑक्स का केबल जो है वो भी अटैच हो चुका है। देखो मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, देखो कुछ इस तरीके से हमारा ऑक्स का केबल भी अटैच हो चुका है। अब हमें सिंपली क्या करना है, अब हमें इस आईसी में फ्रेंड्स पावर सप्लाई को देना है। तो चलो पावर सप्लाई देने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि इस आईसी का जो ट्वेल्व नंबर पिन है, देखो ट्वेल्व नंबर, ट्वेल्व नंबर कौन है, सबसे लास्ट वाला इधर इस साइड से, अगर मैं ऐसे दिखाऊं इस तरीके से, तो ये लास्ट वाला पिन जो है हमारा वो हमारा पावर सप्लाई का है। तो यहाँ पे हमें बारह वोल्ट की सप्लाई को देना है। तो देखो ये जो हमारा टर्मिनल है, ये ऊपर वाला, ये हमारा ग्राउंड का है, देखो मतलब निगेटिव, और ये जो नीचे वाला है, देखो ये जो नीचे वाला है ये हमारा ट्वेल्व नंबर, बारह नंबर की पिन पे हमारा ट्रेस ये गया हुआ है। तो यहीं पे हमें बारह वोल्ट अप्लाई करना है। यहाँ पे हमें पॉजिटिव बारह वोल्ट का और ऊपर जो है हमें निगेटिव मतलब ग्राउंड। तो चलो अब हम लोग पावर सप्लाई के वायर को भी अटैच कर लेते हैं। ये रेड वाला हमारा पॉजिटिव है, तो इसको चलो हम लोग पॉजिटिव से अटैच कर लेते हैं। तो पॉजिटिव हमारा कुछ इस तरीके से हो जाएगा, और जो हमारा दूसरा वाला वायर है वो हमारा निगेटिव का है। तो चलो अब इस हमारा निगेटिव भी कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखो फ्रेंड्स हमारी जो वायरिंग थी वो अब पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें बस इसमें बारह वोल्ट का सप्लाई देना है और ऑडियो सिग्नल हम देंगे ऑक्स के थ्रू, तो हमारा ये Amplifier वर्क करना स्टार्ट कर देगा। तो चलो अब मैं यहाँ पे इस आईसी को बारह वोल्ट देता हूँ और आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ इस Amplifier को। तो फ्रेंड्स देखो यहाँ पे मैंने इस Amplifier को बारह वोल्ट की सप्लाई दे दी है। ये मैंने ऑक्स इन कर लिया है एक मोबाइल से, और अब मैं आपको यहाँ पे चला के दिखाता हूँ इसको। देखो ये हमारा स्पीकर जो है फ्रेंड्स काम करना।
I got you and your vibes in my mind. I can't get enough. No matter how
देखो फ्रेंड्स कितना अच्छा साउंड है इसका।
I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When
तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप भी बड़े ही आसानी से एक सी डी बासठ तिरासी की आईसी से amplifier बना सकते हो। आप बताओ कि आपको वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, शेयर भी कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।